Sir, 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 it's a medical emergency. Your father, he's not well. He's not talking to anybody.
कैसे हो शिवा? मुंबई से मिरासी बोल रहा हूं। तुम्हारे पापा की खबर सुन के मुझे बहुत दुख हुआ। एक अच्छे दोस्त की मिसाल थे, सबकी मदद करने वाले, और एक अच्छे बेटे की मिसाल हो तुम। वो भले ही चल बसे हों, लेकिन उन्हें दुनिया कभी नहीं भूल सकती।
डैड को भी मानना पड़ेगा, जवानी में रंगरलियां मनाई और उसकी सजा हमें 23 साल बाद भुगतनी पड़ रही है।
हमारी सजा दूसरों के लिए मजा है। काफी अजीब सिचुएशन है ना। हमारे पास बिजनेस शुरू करने के लिए पैसे भी नहीं है, मोहताज हैं हम।
हम तो सिर्फ नाम के वारिस हैं भैया, ऐश तो ये कर रहा है,
विकी, अगर हम भी किसी के नाजायज बच्चे होते तो ऐश कर रहे होते, लाइफ सेट होती।
लेकिन हमारी ऐसी किस्मत कहाँ भैया।
रिलैक्स, कूल विकी, कभी हमारे भी दिन आएंगे, लेकिन आज हमें एक दूसरे का सहारा बनना है। हम ये पैलेस बेचकर बिजनेस करेंगे। अरे क्या हुआ, चाय अच्छी नहीं लगी?
सारा,
शिवा,
सॉरी। हाँ बोलो।
It's okay, तुम बोलो।
मुझे बैंक अकाउंट से पैसे निकालने हैं,
कितने चाहिए?
सारे पैसे।
इतने सालों से मैं तुम्हारा अकाउंट संभाल रही हूँ, क्या मेरा हक नहीं बनता जानने का? एक दोस्त के नाते तो मैं पूछ सकती हूँ ना। क्या बात है?
सारा प्लीज।
ओके शिवा, कल मिल जाएंगे।
Thanks. सारा, तुम कुछ कहने वाली थी?
नहीं, कुछ नहीं, ये सही वक्त नहीं है।
Shiva ने अपने बैंक अकाउंट के सारे पैसे तुम्हारे नाम कर दिए हैं सैम।
क्या? Wow, show me.
ए सारा, ऐसा क्या खास है तुम दोनों के बीच कि वो तेरी हर बात मान लेता है? आखिर वो शिवा तेरा लगता क्या है? हाँ
my God,
भूल गई तेरी परवरिश पर मेरे बाप ने कितना खर्चा किया। मेरे बाप के एहसान कब चुकाएगी? जब देखो शिवा शिवा शिवा, पहले मेरे बाप ने चढ़ाया, अब तूने सर चढ़ा रखा है उस कमीने को। जितनी पगार है उतना ही काम कर। ये जो चेक पे साइन करने की हैसियत है ये भी मेरे डैड ने उसे दी है। उसके लिए तेरे पास वक्त ही वक्त है, लेकिन मेरा एक फोन तक नहीं उठाती। आज मेरी एक बात अपने भेजे में अच्छे से बिठा ले तू। मेरी नहीं हुई तो किसी और की भी नहीं होने दूंगा।
अपनी हद में रहो। वो मेरी इज्जत करता है जो तुम नहीं करते।
Yes yes, 2 million euros, wow.
कमाल है, शिवा ने इतने पैसे दे दिए।
हाँ, उसकी दुखती नब्ज दबा दी और वो मान गया। अपना कच्चा तक दे दिया।
वैसे भी पैसे उसके थोड़ी थे, तुम दोनों के थे। उसने उपकार नहीं किया है, तेरे पापा की मेहरबानी है।
ओ तेरी, ओ तेरी, ओ तेरी, एक बटन से पूरा अकाउंट खाली हो जाता मामा।
क्या हुआ? खाली करने की बात छोड़, भरने की बात कर। इन्हीं पैसों से एक दिन हम पूरे मुंबई पर राज करेंगे।
आप ही के हैं, ऐश कीजिए मामा।
हाथ हटा, हाथ हटा। French police.
Relax Daniel.
Shut up. मैं तुम तीनों को सबूतों के साथ रंगे हाथों पकड़ना चाहता था, अब तुम नहीं बचोगे। तूने अभी जो ट्रांजैक्शन किया मुझे उसकी डिटेल्स चाहिए। पैसा कहां से आया और कहां ट्रांसफर हुआ, अकाउंट नंबर्स के साथ।
डैनियल, बहुत मजाक हो गया।
Shut up. सारी डिटेल्स मुझे यहां देगा या पुलिस स्टेशन चलकर सोच ले।
मैंने कहा था ये गंजा धोखेबाज
है। फ्रेंच पुलिस वाले को धोखेबाज कहता है। ये गन देख रहा है ना, सारी की सारी गोलियां भेजे में उतार दूंगा, इधर ही एनकाउंटर कर दूंगा। ए, तुम लोग ऐसे नहीं मानने वाले। चल ए चले पुलिस स्टेशन में रिमांड लेता हूं।
मेरी बात एक सुनो, सुनो तो मामा एक काम करते हैं, इसके मुंह पे कुछ पैसे मार देते हैं।
सुनो, देखो क्या कर रहे हो?
बुलाता हूं मैं।
जरा रुको ना डैनियल।
रिक्वेस्ट। हाँ, बहुत ईमानदारी झाड़ रहा है आज। ये ले।
अब तो खुश है ना तू?
तुझे लगता है रिश्वत देगा तो मैं चुप रहूंगा? हाँ बिल्कुल चुप रहूंगा।
देखा नौटंकी।
अबे तूने तो डरा ही दिया यार।
ना, 2 मिनट और नाटक करता ना तो बेहोश हो जाता यहीं पर। क्या रे चूसे, चड्डी गीली हो गई ना तेरी?
अरे मेरी तो धड़कन बढ़ गई।
छोड़ यार। अच्छा मामा, हम लोग डील साइन कब करेंगे ये तो बताओ मामा।
कल ही कर लेते हैं।
मामा।
Congrats. Yeah, good luck.
अब मजा आएगा।
कौन?
<clears throat> हे शिवा, तुम्हारे कार की कीज कहाँ है?
टेबल पर।
विक्की, ये रूम काफी आलीशान है ना? हाँ, बिल्ला मामा अक्सर कहते हैं इंडिया के बड़े बड़े रईस लोग ऊटी दार्जिलिंग में विशाल बंगलो बनाते हैं, लेकिन सिर्फ गर्मियों में ही रहने आते हैं। <laughs> बाकी पूरा साल नौकरी वहां मालिक बन के रहते हैं। क्या किस्मत है।
मैं सोच रहा हूं कि इस कमरे में शिफ्ट हो जाऊं।
हाँ, क्यों नहीं।
आखिर इस कमरे के असली मालिक तो हम ही हैं। भैया जिस चीज के लिए आए थे उसकी बात कीजिए ना, देर हो रही है। उसके बाद वकील से भी तो मिलना है।
हाँ,
यहाँ का ट्रैफिक आप जानते हैं ना।
अरे बात तो हम बाद में भी कर सकते हैं, अभी फरारी की सवारी करते हैं। ये
हम्म।
विक्की, विक्की, ए मिली, Vicky यहाँ आया था क्या?
Yes sir. No sir.
Any calls?
No sir, no call.
Okay okay. Hey Stephanie, can I have some whiskey please?
Sure sir.
Thank you.
Welcome.
Vicky वहां आए तो भेजना। हेलो हेलो, विकी वहां आया? विकी आया था? Okay.
Slowly. Okay. Hello.
बॉस, ये तो सैम का भाई है ना, ये यहाँ कैसे?
विक्की इसे बैंडेजेस में लपेटकर पासपोर्ट बदलकर कोमा पेशेंट बनाकर यहाँ लाए हैं। घूस देकर सबका मुंह बंद किया है। सैम को फोन लगाओ।
विक्की भाई कहाँ है तू?
भैया,
तू ठीक तो है ना?
Where the hell am I?
Mumbai, India.
Mumbai, India? ए, तुझे किसने उठाया?
मुझे यहाँ क्यों लाए हो? कौन हो तुम?
विजय शेट्टी।
शेट्टी? उसको पूछो कितने पैसे चाहिए और क्या डिमांड है उसकी। Hello hello.
ए शेट्टी, बताता क्यों नहीं, क्यों लाया मुझे यहाँ?
अरे यार, मैं फ्रेंच पुलिस से हूँ। अगर इंडिया की पुलिस से होता ना तो उसे पाताल से भी ढूंढ निकालता।
चुप बैठ, मुंह बंद कर अपना। मामा, आप इसे कैसे हैंडल करेंगे मुझे नहीं पता। इससे हिंदी में बात कीजिए, फ्रेंच में बात कीजिए, जर्मन में बात कीजिए या इटालियन में बात कीजिए, कुछ भी कीजिए, लेकिन मुझे विक्की यहाँ चाहिए।
अरे वो सुन रहा है साहब।
विक्की।
देखो सैम, रिलैक्स, तेरा मामा है ना, विकी भी मेरा भांजा ही तो है। भांजे के सामने बिजनेस गया भाड़ में, लेकिन हमसे कोई गलती हुई ना तो वो लोग विकी को मार डालेंगे और मैं ऐसा हरगिज नहीं होने दूंगा।
मेरी बात सुन, मुझे मेरा भाई चाहिए, चाहे कुछ भी हो।
कूल, वो आ जाएगा, रिलैक्स।
सैम देख मैं क्या करता हूँ। हेलो भैया जी।
हाँ।
<laughs> आइए, खोलिए, ओपन it. <laughs>
अंदर तो कुछ भी नहीं है,
खाली जगह है ना। अब भर गई। अरे ढकेल।
अबे गोली क्यों मारा?
और क्या मारता?
अब इसका भी इंतजाम करना पड़ेगा।
वो हो जाएगा, बंद कर।
एक और मुसीबत।
अच्छा मेरी बात सुनो, विकी को छुड़ाते हैं, बिजनेस का बाद में देखा जाएगा।
शेट्टी, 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 ये क्या कर रहा है?
ड्यूटी का टाइम हो रहा है, बाय।
सैम, ये मेरे रूम की चाबी, सॉरी तुम्हारे रूम की। मैं बस पापा का प्यार चाहता था, जो मुझे मिल गया। सोचा था तुम लोग भी अपना लोगे, पर ऐसा हो नहीं पाया। कोई बात नहीं, तुम दोनों मेरे भाई हो इसलिए मैंने कोशिश की, लेकिन अब मैं चलता हूं। विकी कहाँ है सैम? मैंने पूछा विकी कहाँ है सैम?
देखो वो बिजनेस।
विकी कहाँ है सैम?
बिजनेस के सिलसिले में वो।
विकी कहाँ है सैम?
विकी किडनैप हो चुका है। दरअसल वो
कहाँ है?
मुंबई।
किसने किया?
शेट्टी ने।
कोई डिमांड?
नहीं।
मैं और पापा इसलिए ऐसी डील्स नहीं करते थे, इसी वजह से। विकी को मैं लाऊंगा, भले चाहे कुछ भी हो जाए। सैम, कम से कम उसके बाद क्या हम साथ में रह सकते हैं जैसे पापा चाहते थे? मैं और कुछ नहीं चाहता हूं। वो जितना तुम्हारा भाई है उतना ही मेरा भी है।
प्लीज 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 गॉड, आज मेरे सपनों का राजकुमार मुझे मिलने वाला है या नहीं, प्लीज बताइए। मुझे पता था आज भी यही होने वाला है।
क्या कह रही आज फिर से?
ये कोई मामूली किताब नहीं है, ये पापा ने लिखी थी। अब वो इस दुनिया में नहीं है। जब भी मुझे जिंदगी से कोई सवाल पूछने होते हैं, जवाब मुझे इसी किताब में मिलता है।
हेलो सुमन।
हे, देखो बॉस अंकल।
क्या चल रहा है?
मैं तो आपको टीवी पे लाइव देख रही हूँ। स्मार्ट लग रहे हो।
तुम कब स्मार्ट बनोगी? ये लाइव टीवी नहीं, सीसीटीवी फुटेज है और मैं यहाँ बाहर खड़ा हूँ। समसा को फोन करके बोलो मैंने उसे ऑफिस में बुलाया है। धरती पे बोझ।
हो गई गड़बड़। बॉस को खुश करने के चक्कर में उनकी डांट सुन ली। अरे बाप रे, मुझे समसा को फोन करने को कहा था।
अबे ये झिंगुर मारने का स्प्रे है।
बॉस।
Don Samsa.
Yes mister Mirasi.
तुमसे एक जरूरी काम था।
फरमाइए।
शाम को तुम्हें एयरपोर्ट जाना है, फ्रांस से कोई आ रहा है।
उसे काटना है क्या? <laughs>